इस लेक्चर में हम ये देखेंगे कि AI search engines with great potential कौन-कौन से हैं और उनकी लिस्ट कौन-कौन सी है। ठीक है, मैं वन बाय वन आपको यहाँ पे बताऊंगा और वन बाय वन हम फिर उसको चेक करेंगे। यहाँ से बाकायदा हमारे AI Tools का यूज जो है वो स्टार्ट होने वाला है, तो प्लीज इसको साथ साथ नोट करते जाएं। रीजन ये है कि आप नोट करेंगे तो आपके पास ऑटोमेटिकली पहले से नाम मौजूद होंगे। आप मुझे नहीं कहेंगे कि यार वो सेंड कर दें, हम भूल गए, because I am not going to do that. Main मकसद ये है कि आप सीखें, ये मकसद नहीं है कि आप पूछने बैठ जाएं बात। सो जो नहीं लिख रहे उनको पहले मैं तनबीह कर रहा हूँ कि आप प्लीज इसको जरूर देखें। हम यहाँ पे नाम पढ़ेंगे, नाम पढ़ने के बाद गूगल क्रोम के ऊपर मूव करेंगे। पहला नाम है साइनैप्स, S C I N A P S E. ये A I powered search, AI powered research intelligence engine है, यानी कि ए आई पावर्ड है। By the way Google Scholar भी ए आई पावर्ड है, आपको पता है, सिर्फ वो साथ उन्होंने लिखा नहीं है, क्योंकि सर्च इंजन अप्रोच चलती तब, तब है जब ए आई उसके अंदर इन्वॉल्व हो। लेकिन इनका अपना कहना है we are better than Google Scholar and we mean it. ये इनकी वेबसाइट पे लिखा है। ये वो हिसाब हुआ कि सर्फ एक्सेल अच्छा काम नहीं करता एरियल से, और एरियल अच्छा काम करता है सर्फ एक्सेल से, समथिंग लाइक दैट। मतलब है दो ब्रांड्स और उन्होंने एक दूसरे को यहाँ पे निगेट किया हुआ है। Now we will go on the website और हम देखेंगे कि साइनैप्स कैसे काम करते हैं। जी तैयार हैं आप लोग? यहाँ पे जाते हैं हम साइनैप्स डॉट आई ओ, साइनैप्स डॉट आई ओ पे आप लिंक पे क्लिक करेंगे और ये आपके पास आ जाएगा साइनैप्स डॉट आई ओ। अब इन्होंने बोला है कि हम, हम गूगल स्कॉलर से ज्यादा बेहतर हैं। क्यों बोला है? लेट्स सी। मैं इसको और एक्सप्लोर करता हूँ और यहाँ पे author by research field, affiliation और कंट्री, तो वो कहते हैं कि आप ऑथर एक्सप्लोरर भी हमारा चेक कर लें। तो इनका ऑथर एक्सप्लोरर भी है, आप यहाँ पे ऑथर का नाम लिखेंगे और उसका सारा डेटाबेस आ जाएगा। ठीक है, तो अगर आप ऑथर को चेक करें तो वो यहाँ से आ जाएगा। मैं दोबारा से स्क्रीन अपनी शेयर करता हूँ। Is it working fine now? Yes, okay, thanks for letting me know. मैं शुरू से ही स्टार्ट करने वाला हूँ दोबारा से। साइनैप्स आप लिखेंगे डॉट आई ओ, साइनैप्स डॉट आई ओ, आई ओ, स्पेलिंग में मिस्टेक ना कीजिएगा तो आपके पास ये सर्च इंजन आ जाएगा। ठीक है, आपने अगर ओपन कर लिया तो मुझे बताएं।
Okay, now the next thing is, अगर आप किसी भी सर्च इंजन पे जाएं तो इट्स ऑलवेज बेटर कि आप चेक करें कि वो क्या कहने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे इसको डाउन नीचे जाते जाएं, ऊपर चेक करें पूरी वेबसाइट क्या कहती है। आई नो कि ये थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लेता है, बट वी विल सी। ये कहता है कि हमने अड़तालीस हज़ार जर्नल्स को कवर किया है इसमें, अड़तालीस हज़ार जर्नल्स, जिसमें नेचर के भी हैं, Science के भी हैं, आई ट्रिपल ई के भी हैं, सेल के भी हैं, and there are many other, P N A S, JAMA, the Lancet, A P S, physics, a lot of other journals. उन्होंने ये भी कहा है हमारे पास यूजर हैं एक सौ छियानवे कंट्री से ज्यादा और ग्यारह सौ तीस अफिलिएशन यूज साइनैप्स। कौन कौन सी यूनिवर्सिटी, स्टैनफोर्ड से लेके बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज, वहां पे ये यूज होता है। तो ये उन्होंने अपनी मार्केटिंग की हुई है। इनका ट्विटर पेज भी आप वहां पे जाके उनको अगर फॉलो करेंगे so it will be helpful for you later on. अब इन्होंने बोला है कि आप यहाँ पे तो सर्च करेंगे पेपर्स, ऑथर्स और ट्रेंड्स को। तीन चीजें आप सर्च करते हैं, पेपर, ऑथर एंड ट्रेंड, ठीक है। वो कहते हैं कि अगर आप ऑथर एक्सप्लोरर को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप ऑथर को बाय नेम भी चेक कर सकते हैं। समझ आई? अब यहाँ पे अगर आप चेक करें, मैं यहाँ पे लिखता हूँ साइनैप्स के ऊपर कोई भी एक टर्म, मैं लिखता हूँ जनाब डेटा Science, आप अपनी फील्ड लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। एंड मैं इस दफा बैक्टीरिया कर लेता हूँ। कितने पेपर्स हैं और कितने ऑथर्स हैं मेरे पास, रिजल्ट्स चेक करें कितनी गुड क्वालिटी में आ रहा है, और ट्रेंड के ऊपर भी हम जाते हैं। डोंट वरी, मैं आहिस्ता आहिस्ता सारी चीजें कवर कर रहा हूँ। यहाँ पे चेक करें जी, अठारह हजार, अठारह हजार और नौ सौ पेपर्स हैं, एटीन पॉइंट नाइन के, के का मतलब किलो, किलो मतलब थाउजेंड, ठीक है। किलो वो किलोग्राम वाला नहीं, किलो का मतलब होता है एक के साथ तीन जीरो जब आते हैं उसको किलो बोला जाता है। तो ये पेपर आ गया हमारे पास। टाइम को आप यहाँ से फिल्टर कर सकते हैं कि पिछले तीन साल के, तो ये पिछले तीन साल के आ गए मेरे पास। अगर मैं चाहता हूँ कि नहीं यार सिर्फ इस साल के हैं, ये इस साल के आ गए। So you can play along, और ये आपको बहुत लेवल किस्म के रिजल्ट्स बड़ी स्पीड के साथ देता है क्योंकि ए आई बेस्ड है। और अगर मैं चाहूँ कि स्पेसिफिक टाइम के लूँ तो मैं यहाँ पे लिखने के बजाय मैं सिलेक्ट भी कर सकता हूँ यहाँ से। फॉर एग्जाम्पल मैंने इतने इतनों को सिलेक्ट कर लिया, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये इस तरीके से मैंने सिलेक्ट कर लिया, तो ये मेरे पास स्पेसिफिक ईयर के पेपर आ गए। सो मैं इसको ओपन रखता हूँ, मतलब मैं कहता हूँ कि रिसेंट तीन साल के पेपर आ जाएंगे, मेरे पास तीन साल के आ गए। फिर एनी जर्नल कॉन्फ्रेंस और समथिंग लाइक दैट। अब आपको यहाँ पे इम्पैक्ट फैक्टर भी जर्नल का पता चल रहा है जो पिछले में नहीं था।
लुक, इम्पैक्ट फैक्टर यहाँ पे है, ठीक है, काउंट आपके पास यहाँ पे है, कितने पेपर हैं उस जर्नल से, एंड आपके पास टोटल रिजल्ट यहाँ पे आ रहे हैं। इसका मतलब ये है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म एक एमडीपीआई का जर्नल है, इसमें सबसे ज्यादा पेपर्स हैं इसके, and so on so forth. तो आप अगर स्पेसिफिक जर्नल को सिलेक्ट करना चाहते हैं यू कैन डू दैट। मैं इसको नहीं सिलेक्ट करता, मैं कहता हूँ ओपन रखो। टॉपिक पे जाते हैं, किस टॉपिक को आपने सिलेक्ट करना है आप वो कर सकते हैं। रेलिवेंस के मुताबिक आपने करना है या न्यूएस्ट पहले लाने हैं या मोस्ट साइटेड। आप मोस्ट साइटेड को सामने लाते हैं तो इससे आपको पता चल जाए ना पिछले तीन साल में सबसे ज्यादा किस पेपर की साइटेशन है, and that paper is this one. ठीक है, आप यहां से इसको चेक कर सकते हैं। This is how it works, right. ये तो हो गया आपका पब्लिकेशन से रिलेटेड, और यहाँ पे आपकी सारी की सारी रिजल्ट आ रहे होते हैं। इन्होंने साइनैप्स के लिए रिसर्च इंटेलिजेंस के नाम से state of the art insights का एक टूल भी लॉन्च किया। अगर आप उसको एक्सेस करना चाहें तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये आपको रिसर्च इंटेलिजेंस पे ले जाएगा। आप इसके लिए अप्लाई करेंगे, which will show you a lot of papers, और आप उनको सेव भी कर सकते हैं। तो अगर आपने इसके बारे में सीखना है तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। देन ऑथर्स पे जाते हैं। ऑथर्स अब हम चेक कर सकते हैं रिसर्च फील्ड, एफिलिएशन और एच इंडेक्स की बेस पे, and then you can find out कि आपके पास ऑथर्स किस किस्म के हैं, और इसके लिए आप ऑथर एक्सप्लोरर पे भी जा सकते हैं। So these are for authors. Then journals पे जाएं, कौन सा जर्नल है, फील्ड पे जाएं, फील्ड कौन सा है, ट्रेंड प्रीव्यू। ट्रेंड में आपको बताता है कि आपके पेपर इस फील्ड में किस साल में कितने हुए और किस पेपर की साइटेशन कितनी हुई। And this is how it works. दो हज़ार में इतने पेपर पब्लिश हुए, दो हज़ार दो में इतने, and so on so forth, ये बढ़ते गए। So this is a trend graph कि ट्रेंड कैसे चल रहा है इस फील्ड का। ठीक है, आप यहाँ पे बता सकते हैं कि ये दो हज़ार छह के बाद इस फील्ड में बूम आना स्टार्ट हुआ है। So this is the thing जो आपके पेपर के लिए बहुत हेल्पफुल साबित हो सकती है। ठीक है, तो एक तो ये हो गया। फिर आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि ये किन किन सब्जेक्ट्स के अंदर ट्रेंड इसका कैसा रहा है। बायोलॉजी के फील्ड में सबसे ज्यादा है, फिर आप बैक्टीरिया, फिर so on and so forth. ये कीवर्ड्स जो हैं बेसिकली, ये कीवर्ड्स के बेस पे जर्नल की रैंकिंग डिसाइड होती है। You can find out that one here. आप एडिट भी कर सकते हैं जो आपका फील्ड है। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूं कि मुझे कंप्यूटर Science से रिलेटेड भी दिखाओ, एग्रोनॉमी को निकाल दो, हॉर्टी को निकाल दो, आ, इसको भी निकाल दो, ओनली दिस वन। तो मेरा ग्राफ अपडेट हो गया। So you can actually make these kind of graphs, और इसका फायदा ये होता है कि आपको वहां पे स्पेसिफिक रिजल्ट आ जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको सर्च कर सकते हैं। ट्रेंड सर्च प्रीव्यू जब लिखा आता है इसका मतलब ये अभी बेटा वर्जन है, बेटा जिसे हम बोलते हैं, तो इट्स स्टिल वर्किंग। तो इसमें कुछ गलतियां हो सकती हैं, सो दे आर सेइंग कि अगर गलतियां हैं so don't worry about that, we will actually cure those things. तो स्कोपस से भी जबरदस्त चीज है फॉर नाउ।
if you want to use freely. जिनके पास स्कोपस नहीं है मैं उनकी बात कर रहा हूँ, जिनके पास है they can use that. Basically आप ऑल पे जाके, अब ये आपके पास आ गए हैं पेपर। स्कोपस में एक मजा ये है कि आप पेपर्स के ऊपर क्लिक करके ना उनको सिलेक्ट ऑल करके एक्सपोर्ट करके या डाउनलोड भी कर सकते हैं। You can do many things here. यहाँ पे आपको वन बाय वन पेपर पे जाना पड़ेगा and usually they are actually producing a lot of other things. जैसे आप यहाँ पे इसको सेव कर सकते हैं, अगर आप इसको लॉग इन करेंगे अपने ईमेल से तो ये आपके पास सेव होता जाएगा। I have that log in, लेकिन मैं इस वजह से नहीं शो करवा रहा। रीजन ये है कि आपको पता चले कि जब आप स्टार्ट करते हैं तो कैसा नजर आता है, राइट। तो हर इसमें एक फायदा ये है कि आपको सिर्फ एब्स्ट्रैक्ट नहीं आता, फिगर्स भी साथ आती हैं कि इसके अंदर क्या क्या बना हुआ है। So that's the beauty of this Scinapse. ठीक हो गया, समझ आ गई जी एक जर्नल की, साइनैप्स की, तो सॉरी ये सर्च इंजन की। साइनैप्स आपके सामने है, साइनैप्स ऑथर सर्च भी आप कर सकते हैं, ठीक है। और ऑथर सर्च के लिए बेसिकली आपको ऑथर एक्सप्लोरर पे जाना पड़ता है, विच इज दिस वन। आप यहाँ पे कुछ भी लिखेंगे तो वो ट्रेंड के हिसाब से आ जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं बैक्टीरिया लिखता हूँ जस्ट टू सी, तो ये ऑथर्स इस तरह आना स्टार्ट हो गए। इस तरीके से आप फाइंड आउट करते हैं आपका बेस्ट ऑथर उस फील्ड का कौन है। आप इस तरीके से फाइंड आउट करते हैं कि मेरे पोटेंशियल कोलैबोरेटर कौन कौन से होंगे फ्यूचर में। आप इस तरीके से फाइंड आउट करते हैं कि पीएचडी का सुपरवाइजर मेरा कौन हो सकता है। आप पोस्ट डॉक किसके साथ कर सकते हैं। So this is how you do this. ये भी नहीं है कि नाम आया एंड दैट्स इट, आप इसके ऊपर चले जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। आप बेसिकली डिपेंड करता है कि आपने एच इंडेक्स की बेस पे सिलेक्ट करना है कि इस बंदे की इतनी साइटेशन है, इतनी पब्लिकेशन है, you have to go to that university. इस पे क्लिक करें, ये जनाब इसकी सारी इंफॉर्मेशन है अबाउट रिसर्च, उसके ग्राफ उस ऑथर के, उसका नाम जॉन हॉपकिंस मेडिसन, और वहां पे वो काम कर रहे हैं, एनालिटिक्स उसकी ये है। आपको एक ऑथर की सारी की सारी डिटेल ये प्रोवाइड कर रहे हैं, उसके papers, article type and a lot of other things. H index सैंतीस है, विच इज रियली हाई, ठीक है। तो इस तरीके से आप ऑथर सर्च कर सकते हैं। मतलब ये आप साइनैप्स के स्टार्ट पेज पे गए, ये ऑथर एक्सप्लोरर है, इस पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे आके मैंने अपने फील्ड का नाम लिखा। मैं यहाँ पे लिखता हूँ bacteria, just I am just putting some name. अगर आप कहते हैं डेटा Science, मैं वो भी लिख देता हूँ डेटा Science, और दूसरा है agriculture. I am just putting some random things, enter करता हूँ। तो इस तरीके से मेरे पास इसके डिफरेंट किस्म के ऑथर्स और चीजें आना स्टार्ट हो जाएंगी। And this is something different, data science, just इसको सर्च करते हैं। This is showing me journals, let me see.
अगर मैं यहाँ पे बैक्टीरिया लिखता था, राइट, इस तरीके से नाम आ रहे हैं। यस, अगर मैं यहाँ पे कोई भी नाम लिखता हूँ, फॉर एग्जांपल राल्फ, यस, तो इस तरीके से नाम भी आना स्टार्ट हो जाता है। By the way you can see the authors based in that field और यहाँ पे आ जाएंगे। Sometimes it makes some errors, जैसे मैंने डेटा Science यहाँ पे लिखा था तो आपने देखा होगा कि यहाँ पे Science डायरेक्ट किसी का नाम नहीं है, बाय द वे, समझ रहे हैं बात को? तो ये एरर्स इसमें पॉसिबल हैं क्योंकि इन्होंने बोला है कि अभी हम बेटा वर्जन में हैं, तो ये एरर्स आहिस्ता आहिस्ता रिमूव करेंगे, ठीक है। तो you don't need to worry about that, ये आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें जो हैं वो सॉल्व करने स्टार्ट कर देंगे। अगर मैं यहाँ पे मशीन लर्निंग करता हूँ तो ये नाम आना स्टार्ट हो गए। ये ताइवान की यूनिवर्सिटी है बाकायदा। एच इंडेक्स की बेस पे मैं करता हूँ तो सबसे ज़्यादा एच इंडेक्स है 121 इनका, रॉल्फ लोएबर का, यूनिवर्सिटी ऑफ पिट्सबर्ग का। तो मैं इनके नाम पे क्लिक करता हूँ, देन यू कैन सी कि इनकी ये सारी चीज़ें, ठीक है। ओके जी, तो हमने ये ऑथर भी सर्च किए और डेटाबेस भी सर्च किया ऑन साइनैप्स। साइनैप्स आपको याद रहेगा, राइट। अब हम